Hello learners, welcome to IAS Marathon. Here I'm back with a new lesson. This is chapter 9. इसके बाद एक चैप्टर 10 बचा है आपका, ठीक। So the making of regional cultures, class 7th की NCERT कर रहे हैं, इसी के बाद स्टार्ट करेंगे क्लास 8th की NCERT। सब कुछ कर रहे हैं आपके लिए, आप सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, ओके। सो देख लीजिए आपको क्या करना है। अगर हमको यहाँ पर कंटिन्यूसली लेसन डालते रहना है, कंटेंट आपके लिए अवेलेबल कराता रहना है, तो फिर आपको सपोर्ट करना पड़ेगा, शेयर करना पड़ेगा, सब्सक्राइब करना पड़ेगा, जितना भी सके लाइक कर दो बस जितने हो सके, ओके। स्टार्ट करते हैं चैप्टर 9। 8 चैप्टर्स कंप्लीट कर चुके हैं, प्लेलिस्ट में उनकी आप देख सकते हैं जा करके। So the making of regional culture, इसके अंदर हम डिस्कस करेंगे इन पर्टिकुलर थिंग्स कि स्क्रिप्चर्स, लैंग्वेज, उसके अलावा जो आर्किटेक्चर था थोड़ा बहुत हमारा, थोड़ा बहुत म्यूजिक वगैरह, इस सब के बारे में डिस्कस करेंगे। कल्चर इतना बोरिंग नहीं होगा, ट्रस्ट मी, इंटरेस्टिंग बना दूंगा, ध्यान से समझने की कोशिश करना और मेरे साथ रहना, ओके। इसके पहले एक और सीरीज़ बनाई हुई है मैंने Art and Culture की, इलेवेंथ NCERT, ज़बरदस्त इस सीरीज़ है वो, एक बार जा करके देखो, ट्रस्ट मी, ओके। क्वेश्चन बने हैं वहाँ से, मैंने बताया उसके अंदर कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आए हैं और हमने इसको टैकल किया ही है, okay. So the making of regional cultures, so word से ही देख लीजिए, रीजनल कल्चर्स हैं, ओके। सो हमको बारीकी माइक्रो लेवल पे जा करके सोचना पड़ेगा। चलिए, अगर मैं आपसे पूछूं कि आपकी लैंग्वेज क्या है, यानी कि कौन सी लैंग्वेज आप आ, बोलते हैं, तो आप में से कोई बोलेगा मैं तमिल बोलता हूँ सर, कोई बोलेगा मैं उड़िया बोलता हूँ, कोई बंगाली बोलता हूँ। सबसे पहले लोगों के दिमाग में इन लैंग्वेजेस के सुनने के बाद पता चलता है कि वो कहाँ का नेटिव है, कहाँ पर रहता है, कौन से स्टेट का है, वो तमिलनाडु से है, उड़ीसा से है, वेस्ट बंगाल से है, इस तरीके से। इसके अलावा जब आप कल्चर की बात करते हैं तो कल्चर का फीचर्स देखें, क्या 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 कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकते हैं। लैंग्वेज हमने एक तो बता दिया, उसके अलावा क्या फूड हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। क्लोथ्स बिल्कुल, poetry, dance, music, painting, art, literature, ये सब एक कल्चर के पार्ट है। It's a huge term, culture is a huge term, संस्कृति, ठीक है। सो समटाइम्स ये आइडेंटिटीज़ को ग्रांटेड फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं कि ये सोचते हैं कि ये जो कल्चर है, ये जो आइडेंटिटीज है वो टाइम इमेमोरियल से चलती हुई आ रही है। हाँ, अगर हम ध्यान से सोचें इसके बारे में तो क्या ये इवॉल्व नहीं हुई टाइम टू टाइम? बिल्कुल हुई है। देखो कैसे, आज जो हम कल्चर को देखते हैं, जो रीजनल कल्चर्स हैं, हम स्पेसिफिकली बात कर रहे हैं रीजनल कल्चर्स की, वो प्रोडक्ट है actually of complex process of intermixing of local tradition with ideas and other parts of the subcontinent. देखो, सब कॉन्टिनेंट है जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट, उसमें डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में डिफरेंट डिफरेंट तरीके के पीपल हैं, डिफरेंट ट्राइब्स थी, वहाँ के जो लोकल ट्रेडिशन थे वो इंटरमिक्सिंग हुए, ओके, इंटरमिक्स हुए ड्यू टू uh, कोई भी हो सकता है इकोनॉमिक, कल्चरल प्रैक्टिसेस या फिर आपके ठीक है, इस तरीके की प्रैक्टिसेस हुई, लोगों में पर्सन टू पर्सन कोलैबोरेशन होने स्टार्ट हुए, ठीक। तो इन इन सब के कारण इंटरमिक्सिंग ऑफ द ट्रेडिशंस हो गए। तो आज जो हम देखते हैं ना ऑल ओवर द सब, वो actually is the product of the intermixing of this process, okay. और कुछ इनमें से ऐसे ऐसे ट्रेडिशंस है जो किसी पर्टिकुलर एरिया में स्पेसिफिक है, जैसे जैसे कि आपके हम कहें तो वेस्ट बंगाल में कोई फेस्टिवल है तो वो वहाँ का फेस्टिवल है स्पेसिफिक, और कहीं नहीं मनाया जाता। जैसे जैसे हम बात करते हैं ओणम, ओणम कहाँ मनाया जाता है मुझे बताओ, ठीक है, ओणम कहाँ मनाया जाता है मुझे बताओ, वेरी इजी क्वेश्चन, ठीक है, कोई भी बता सकता है, तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताना, ओके। सो उसके अलावा ऐसे बहुत सी प्रैक्टिसेस है जो ऑल ओवर द रीजन या ऑल ओवर द हम कह सकते हैं कि स्टेट या पर्टिकुलर रीजन में सिमिलर है, ओके। जैसे कि हम कह सकते हैं कि uh, कोई पर्टिकुलर एक्टिविटी बताओ, चलो मुझे दीपावली ले लीजिए, इंडिया के मोस्ट ऑफ द पार्ट में और ऑल ओवर द वर्ल्ड बहुत से पार्ट में दिवाली मनाई जाती है, ओके। सिग्निफिकेंस हम कह सकते हैं कि बहुत ही गहरा है सिग्निफिकेंस, क्योंकि कल्चरल आइडेंटिटी का पार्ट है ये। अब यहाँ पर एक एग्जाम्पल लिया गया है लैंग्वेज एंड रीजन के बीच में क्या कनेक्शन हो सकता है, तो चेरास का और मलयालम लैंग्वेज का क्या रिलेशन है, ओके। सो जो चेरा का किंगडम था एक्चुअली महोदयापुरम नाइन्थ सेंचुरी में स्टेब्लिश था, केरला, आज के केरला में, ओके। सो मलयालम इसी एरिया में बोली गई एंड आज भी बड़ी मात्रा में बोली जाती है, spoken, I mean it is spoken in the particular region of Kerala and आसपास के एरियाज में भी। सो, यहाँ पर ये जो रूलर्स थे चेरा रूलर, इन्होंने मलयालम लैंग्वेज को इंट्रोड्यूस किया और स्क्रिप्ट भी यहाँ पर इंट्रोड्यूस की ताकि वो अपने इंस्क्रिप्शंस को लिख सके, ओके। सो ये एक one of the earliest example है कि use of regional language in the official record of the subcontinent, okay. यानी कि पर्टिकुलर रूलर है, रिकॉर्ड किए गए हैं रीजनल लैंग्वेजेस में, वहाँ के इंस्क्रिप्शंस और जो ऑफिशियल रिकॉर्ड्स हैं। देखिए आप एक एग्जांपल दे रखा है, ये मलयालम में लिखा गया इनका केरला वाले रीजन से एक इंस्क्रिप्शन है, ओके, ऑफिशियल। अब ये जो चेरास थे ना, वो बेसिकली उन्होंने सांस्कृतिक ट्रेडिशन से काफ़ी चीज़ें बोरो की, जैसे कि केरला का जो टेम्पल थिएटर है वहाँ पर डायरेक्ट संस्कृत एपिक से जो रामायण महाभारत है, उसके अलावा और भी टेक्स्ट थे संस्कृत में, ये दो नहीं है, तो वहाँ से बोरो की गई स्टोरीज, ओके। उसके अलावा जो पहला लिटरेरी वर्क था मलयालम में वो भी directly indebted to the Sanskrit से ही लिया गया। अब इसमें एक फोर्टीन सेंचुरी का टेक्स्ट है लीला तिलिकलम, लीला तिलाकम, ओके। सो ओके सो ये बेसिकली डील करता है ग्रामर एंड द पोइटिक्स से। इसको मनी प्रबलम में लिखा गया। अब ये क्या है भाई, मनी प्रबलम का लिटरली मीनिंग होता है डायमंड्स एंड कोरल्स। ये बेसिकली टू लैंग्वेजेस के लिए सिंबोलिज्म की तरह यूज़ किया गया है। टू लैंग्वेजेस कौन सी है? Sanskrit and the regional language, okay. तो मलयालम और उसके साथ जो रीजनल लैंग्वेजेस है उसमें।
अब थोड़ी सी बात करते हैं रिलीजियस ट्रेडिशंस की। कैसे? देखो यहाँ पर जगन्नाथ कल्ट की बात की गई है। ये एक रीजनल कल्चर है उड़ीसा में, पुरी में एक्चुअली होता ही है the cult of basically Jagannath. Jagannath का मतलब होता है the lord of the world, okay, in specifically ये विष्णु का एक, एक नाम है। अब आपको पता होगा कि जगन्नाथ बेसिकली यहाँ पर रथ यात्रा निकलती है जगन्नाथ की। तो मुझे आप एक बात बताओ, कहाँ से स्टार्ट होती है एंड कहाँ पर एंड होती है? These are the two very important point, ये जो रथ यात्रा होती है, ठीक है। ओके, सो ये जो है पहले एक लोकल डीटी की तरह इनको पूजा जाता था, लोकल गॉड, लेकिन बाद में पता चला these are actually identified with the Vishnu. यहाँ पर एक इमेज दे रखी है, ये बेसिकली जो पाम लीफ मैन्युस्क्रिप्ट है ओडिशा की, जिसके अंदर आप देख सकते हैं icons of the Balabhadra, Balabhadra है, उनके अलावा इन बालभद्र और जगन्नाथ, ठीक है। अब इनके जो बहन है सुभद्रा, ये इनकी बहन है सुभद्रा, इन तीनों की रथ यात्रा निकलती है। अब ट्वेल्थ सेंचुरी की बात करते हैं तो यहाँ पर एक बहुत ही गंगा डायनेस्टी का इंपॉर्टेंट रूलर था। गंगा डायनेस्टी का इस बहुत पावरफुल डायनेस्टी हुआ करती थी। सो, uh, उनके एक रूलर थे अनंतवर्मन, अनंतवर्मना। तो उन्होंने एक टेंपल यहाँ पर बनाया, अ, पुरुषोत्तम जगन्नाथ के लिए पुरी में ही, तो आज भी वो टेंपल है। सब्सिक्वेंटली बारह सौ तीस, ट्वेल्व हंड्रेड एंड थर्टी में किंग अनंग भीमा, ठीक है, अनंग भीमा थर्ड ने ए अपना किंगडम डेडिकेट कर दिया था टू the deity and अपने आप को डेप्यूटी ऑफ the God बताया था, ठीक है। सो ये इंपॉर्टेंट है, ये आप मार्क कर लीजिए, ये यहाँ से क्वेश्चन आएगा, ठीक है। ये जो आप टेंपल देख रहे हैं ना, ये जगन्नाथ, अ, टेंपल है पुरी का। इसका आर्किटेक्चर क्या है, इसको क्या बोलते हैं, इनको क्या बोलते हैं, ये सब मैंने अपने Art and Culture के कोर्स के अंदर detail में, एकदम detail में, मतलब धागा खोल दिया, इतना detail में बताया है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से देख लेना, ओके। अब ये, अ, टेंपल बनने के बाद यहाँ पर इसकी, अ, स्पिरिचुअल एंड रिलीजियस, अ, इंपॉर्टेंस काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई, तो और सेंटर ऑफ पिलग्रिमेज बन गया। जितने भी यहाँ पर उड़ीसा को कंट्रोल किया जिन भी लोगों ने, मुगल्स ने, मराठा ने, इंग्लिश ने, सब चाहते थे कि टेंपल पर इनका कंट्रोल हो जाए, पॉलिटिकल कंट्रोल, ताकि इनके रूल को मोर एक्सेप्टेबल बनाया जाए पीपल के, एक लेजिटिमाइजेशन दिए, जस्टिफिकेशन दे सकें। बात करते हैं, उम, Rajput and the tradition of heroism की। ये राजस्थान के कल्चर, कल्चर से रिलेटेड है और ब्रिटिशर्स इनको राजपूताना बोलते थे, लेकिन राजपूत के अलावा भी काफ़ी लोग रहते थे राजस्थान में, but they are the most dominant, so they are basically representative of it, okay. अब ये जो कल्चर ट्रेडिशन थे यहाँ के, वो राजा के और जो रूलर्स थे उनके आइ-, उनके आइडियल्स एंड एस्पिरेशंस के बहुत ही, अ, करीबी थे, उन पे बेस्ड थे। So from about eighth century Most of the present day state of the Rajasthan was ruled by various Rajput families, आप सबको पता है। पृथ्वीराज चौहान जिनके बारे में हमने चैप्टर टू में डिस्कस किया है इन detail, ओके, वहाँ मोहम्मद घोरी से फाइट भी बताई थी मैंने, ठीक। And these rulers cherish the ideal of the hero who fought valiantly, often choosing to the death in the battlefield rather than face the enemy victory और डिफीट से अच्छा तो ये बैटल फील्ड में जाकर के uh, केसरी करना ज़्यादा uh, पसंद करते थे। और ठीक है, तो ये जो आपको दिख रहे हैं राजा सिंह और बीकानेर है, अब ये लोग काफ़ी ज़्यादा जो है पोएम्स एंड सॉन्ग्स लिखवाते थे राजपूत हीरोज़ की, उनकी स्टोरीज पे बेसिस पे, जो कि लोगों को इंस्पायर करती थी, ऑर्डिनरी पीपल को अट्रैक्ट करती थी, ओके। और ये डेपिक्ट करती थी ड्रामेटिक सिचुएशंस एंड बहुत से range of emotions like loyalty, friendship, love, valour, anger. Rajasthan की हिस्ट्री पढ़ना ज़बरदस्त आपको जो है आ, कमाल का सेक्रीफाइस देखने को मिलेगा। मैरिजेस इतनी सारी होती हैं, उसके अलावा बैटल्स, बैटल्स की तो बोलो ही मतलब इतने बैटल होते हैं राजस्थान की हिस्ट्री में। अब बात करते हैं कथक की, ठीक है, Kathak, yes, the dance form. तो अभी हमने बात करी इन सब की, इसके अलावा कथक, कथक का मतलब होता है basically it's word derived from the katha. कथा का मतलब स्टोरी होता है संस्कृत वर्ड में, ठीक है। तो कथा जो कथक थी बेसिकली और ओरिजिनली अगर हम देखें तो a cast of story tellers थी, ये स्टोरी सुनाते थे बेसिकली जो कथक थे, ठीक है, टेम्पल में नॉर्थ इंडिया में। सो कथक रिलेटेड है आपके नॉर्थ इंडिया यानी कि यूपी वाला एरिया उससे। सो कथक बेसिकली इवॉल्व होना स्टार्ट हुआ as a dance form in fifteenth and sixteenth century and काफ़ी बड़ी मात्रा में ये स्प्रेड हुआ नॉर्थ इंडिया में और भक्ति मूवमेंट में इसने काफ़ी अच्छा रोल प्ले किया। राधा कृष्ण की स्टोरीज जिसको रासलीला बोला जाता है वो कथक के थ्रू प्रेजेंट की जाती थी, कथक स्टोरी टेलर्स के द्वारा। मुगल्स के टाइम पे ये कथक जो था वो कोर्ट ने, कोर्ट्स, उनके कोर्ट्स में, मुगल कोर्ट्स में, रॉयल कोर्ट्स में परफॉर्म किया जाता था। एंड उसके बाद ये डिस्टिंक्ट स्टाइल के साथ भी, डिस्टिंक्टिव लाइफ स्टाइल्स के डांस स्टाइल्स, डांस स्टाइल के साथ इसके फीचर्स हुए, डेवलप हुआ है, ठीक है, ऐसा फॉर्म ऑफ डांस इसको रिकॉग्निशन मिला। फिर ये बेसिकली डिफरेंट ट्रेडिशंस में इनको परफॉर्म किया गया, घरानाज बने, ठीक है। One in the court of Rajasthan, मतलब टू इंपॉर्टेंट ट्रेडिशंस और घरानाज थे, एक तो राजस्थान यानी कि जो जयपुर वाला एरिया था और दूसरा जो लखनऊ वाला एरिया था, okay. So under the patronage of the Wajid Ali Shah के लास्ट नवाब ऑफ अवध था, ओके, जो कि मतलब एक वेरी इंपॉर्टेंट और मेजर आर्ट फॉर्म के तौर पर उसने इसको निखारा।
अब नाइनटीन सेंचुरी में आते आते ये जो डांस फॉर्म था ये इन टू रीजन्स में ही नहीं था सिर्फ, बल्कि इसके जो एडजॉइनिंग एरियाज थे जैसे पंजाब, हरियाणा, जम्मू कश्मीर, बिहार, मध्य प्रदेश, इन सब में भी इसका एम्फेसिस होना काफ़ी स्टार्ट हो गया। यहाँ पर आप एक इमेज देख रहे हैं, ये स्क्रिप्चर है, आई मीन एक ठीक है मूर्ति है जिसके ये डांस क्लास है लक्ष्मणा टेम्पल का, खजुराहो, खजुराहो की जो इमेजेस हैं आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक। तो एक डांस क्लास का बताया गया है, कथक का ये है। तो ब्रिटिशर्स इसको ऐसे नहीं देखते थे, ये डिसफेवर की तरह से देखते थे ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेटर जो थे, लेकिन इसने सर्वाइव किया एंड आज भी होता ही है। तो कोर्ट्स में उस टाइम पे भी काफ़ी चला था ये। एंड आज तो one of the six classical forms of dance country में इसको रिकॉग्निशन दी हुई है। अगर मैं गलत नहीं हूँ तो पंडित बिरजू महाराज जो है वो इसी से रिलेटेड है। अच्छा, अगर मैं गलत हूँ तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं नीचे। कथक से रिलेटेड कोई भी तीन इंपॉर्टेंट डांसर्स का नाम मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, ओके। तो इनके अलावा और कौन से डांस हैं जिनको क्लासिकल डांस का बेसिकली टैग मिला हुआ है, रिकॉग्नाइज किया है? तो भरतनाट्यम तमिलनाडु से है, कथकली केरला, ओडिसी ओडिशा, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश एंड मणिपुरी मणिपुर से। इसके अलावा मुझे बताओ अगर कोई और डांस फॉर्म भी जो क्लासिकल डांस की कैटेगरी में है, अगर ऐसा कुछ है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, ओके, मुझे पता नहीं है। अब बात करते हैं द ट्रेडिशन ऑफ मिनिएचर्स की। मिनिएचर से क्वेश्चन आया हुआ है यूपीएससी में, इसलिए मैं इसको थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना, ओके। सो मिनिएचर्स का मतलब क्या होता है? Miniatures actually are the small size paintings. Miniature, mini है तो स्मॉल स्मॉल साइज पेंटिंग्स है, स्पेशली जनरली इसको वाटर कलर से बनाया जाता है क्लोथ्स पे या फिर पेपर पे, ओके। तो वाटर कलर का इसमें इस्तेमाल होता है। पहले मिनिएचर्स पाम लीव्स और वुड पे बनाई जाती थी। तो कुछ ब्यूटीफुल सा जो इसके एग्जाम्पल्स हैं वो आपको जैना टेक्स्ट में देखने को मिल जाएंगे। और अकबर की अगर हम बात करें, जहांगीर की बात करें, शाहजहां की बात करें, तो इन्होंने इसको काफ़ी पैट्रोनाइज किया, ओके। जो स्किल पेंटर्स होते थे उनको अपने कोर्ट में रखते थे और उनसे मैन्यूस्क्रिप्ट्स बनवाते थे, राइट। जैसे हंटिंग करते हुए जो बादशाह हैं उनकी पेंटिंग बनाए, उसके अलावा सोशल लाइफ की अदर एस्पेक्ट्स की बातें, कोर्ट की, कोर्ट जो इनका रॉयल कोर्ट होता था, दीवाने खास और दीवाने आम, इनकी पिक्चर्स यहाँ पर आप देख सकते हैं। अकबर, अकबर रेस्ट करते हुए बता रहा है और ड्यूरिंग ए हंट, ये मुगल मिनिएचर का एक एग्जाम्पल है, ओके। सो यस, अब मुगल एम्पायर, मुगल एम्पायर का फॉल हुआ, ठीक है, डिक्लाइन हुआ, तो ये जो जितने भी पेंटर्स थे ना वो अब रीजनल एम्पायर्स में जाना स्टार्ट हो गए, क्योंकि अब ये जो मुगल आर्टिस्टिक पैट्रोनेज थी इनको अब मिलना नहीं थी, अब मिलती नहीं थी।
अब as a result of Mughal artistic taste influence the regional courts of the Deccan, Rajput courts of the Rajasthan, काफ़ी इन्फ्लुएंस किया इन्होंने रीजनल जो जो हम कह सकते हैं कि कोर्ट्स थे बेसिकली रीजनल कोर्ट्स, वहाँ पर जाकर के इन्होंने उनको बताया। हालाँकि इन्होंने जो अपने डिस्टिंक्टिव कैरेक्टर्स थे लोकली उनको वो तो प्रिजर्व किए गए, उनको रिटेन किए गए, लेकिन डेवलप भी हुए बाद में। तो portraits of rulers, court scenes came to be painted following the Mughal example. Beside themes from mythology and poetry were depicted at the center of Mewar, Jodhpur, Bundi, Kota and Kishangarh. ठीक है, तो कोटा या ओके। सो मुगल मुगल से अगर थोड़ा डिस्टिंक्टिव हटके देखें, जब ये लोकल एरियाज में आए, लोकल कोर्ट्स में आए, तो इन्होंने माइथोलॉजी और पोएट्री से भी बेसिकली उठाना स्टार्ट कर दिए पेंटिंग्स। तो मेवाड़, जोधपुर, बूंदी, कोटा एंड किशनगढ़ में आते आते इन्होंने ये चीज़ें भी डिपिक्ट करना स्टार्ट कर दी। यहाँ पर आप देख रहे हैं महाराणा राम सिंह सेकंड, ये ये बेसिकली कोटा के राजा थे जिनकी ज़बरदस्त यहाँ पर मिनिएचर बनाई हुई है। अब यहाँ पर एक बहुत पॉपुलर टेक्स्ट है, वो याद रखना, भानुदत्ता की रसमंजरी, ठीक है, ये ज़बरदस्त है, ये इसी टेक्स्ट, इसी मिनिएचर आर्ट से रिलेटेड है। ओके, क्या भानुदत्ता की रसा मंजरी, इसको इंपॉर्टेंट हाईलाइट कर लो, ठीक है। फिर नादिर शाह का अटैक होता है, फिर ये सब मुगल आर्टिस्ट जो है छोड़ छोड़ के भागते हैं। उसके पहले ये देख लो, राधा कृष्ण का एक पहाड़ी मिनिएचर है कांगड़ा में, हिमालयन रीजन में, तो ये वहाँ पर उस इसी तरह की पेंटिंग्स जो है बनाई गई थी। ओके, अब बात करते हैं कि बंगाल में और बेसिकली रीजनल लैंग्वेजेस का ग्रोथ कैसे हुआ। तो हमने डिस्कस किया बंगाल में बंगाली बोली जाएगी। ओके, हालाँकि ये बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि बंगाली को आज रिकॉग्नाइज किया गया है एज अ लैंग्वेज जिस जो संस्कृत से डिराइव होती हो, ठीक है। ओके, अर्ली संस्कृत टेक्स्ट की बेसिकली मिड फर्स्ट मिलेनियम की अगर हम बात करें तो उससे ड्राइव करती हैं। लेकिन कैसे हो सकता है ये, यानी कि बंगाल के लोग संस्कृत लैंग्वेज नहीं बोल सकते, तो how how और कि ये जो न्यू लैंग्वेज है इमर्ज हुई संस्कृत से। अब देखो fourth and fourth third century की अगर हम बात करें, बी सी ई की बात कर रहे हैं, तो कमर्शियल टाइज जो थे वो डेवलप होना स्टार्ट हो गए बंगाल और मगध वाले रीजन में, ठीक है। मगध वाला रीजन, मगध साउथर्न बिहार का रीजन है। अब इससे क्या हुआ कि संस्कृत का इन्फ्लुएंस इस वाले रीजन में भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया। तो फोर्थ सेंचुरी आते आते ये जो गुप्ता रूलर्स थे यहाँ पर, उन्होंने पॉलिटिकल कंट्रोल कर देना स्टार्ट कर दिया over both north Bengal and Brahmanas को इन एरियाज में सेटल करना स्टार्ट कर दिया। दस जो लिंग्विस्टिक एंड कल्चरल इन्फ्लुएंस था मिड गंगा वैली से, वो और ज़्यादा और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो गया, ठीक है। फिर सेवन सेंचुरी में चाइनीज ट्रेवलर आया जुआन उसने ऑब्जर्व किया कि ये लैंग्वेज जो related to the Sanskrit were in use all over the Bengal, ठीक है। तो संस्कृत को इसका एक बेसिकली एग्जाम्पल है, ये प्रूफ है ये कि Sanskrit all over the Bengal seven century में प्रेवेलेंट थी। ओके, एट्थ सेंचुरी की अगर हम बात करें तो Bengal become the centre of regional kingdom under the Palas. ठीक है, पालाज मैंने आपको समझाया है ये इसी बुक में ट्रिपार्टाइट स्ट्रगल के बारे में। तो Palas of the Bengal famous थे। Between the fourteen and sixteen century की बात करें तो बंगाल को सुल्तानों ने रूल किया, who were independent of their rulers of the Delhi, in the in Delhi हमने डिस्कस किया ये। सो 1586 की बात करें तो अकबर ने बंगाल को कॉन्कर कर लिया एंड uh, बंगाल को एक सूबा बना दिया। हालाँकि while Persian was the language of the administration, Bengali developed as a regional language. ठीक है, तो बंगाली का डेवलपमेंट तो कभी रुका ही नहीं। अब बात करते हैं फिफ्टीन सेंचुरी। तो फिफ्टीन सेंचुरी में Bengali group of dialects came to be united by a common literary language based on the spoken language of the western part of the region. Now हम इसको वेस्ट बंगाल वाला रीजन बोलते हैं, जब ये सब लोग मिलके एक हुए और इनकी एक कॉमन पर्टिकुलर लैंग्वेज बनी। ठीक, thus although Bengali is derived from the Sanskrit, it pass through several stages of the evolution. ये तो हम जानते ही हैं, कभी रुका भी नहीं इनका evolution. Also a wide range of now known Sanskrit words derived from variety of the sources including uh, tribal language, Persian, European language have become part of the modern Bengali. ठीक है, सो बंगाली एक लैंग्वेज है जिसने काफ़ी ज़्यादा लैंग्वेजेस से uh, अपने वर्ड्स डिराइव किए। हमने यहाँ पे एग्जाम्पल दिए उनको। Sanskrit is the main okay source हम कह सकते हैं। तो अर्ली जो बंगाली लिटरेचर था वो डिवाइड था टू कैटेगरीज में। पहला indebted to the Sanskrit and other independent था संस्कृत से। अब पहला मतलब कैसे था, देखो उस, उसमें जो संस्कृत एपिक्स थे, जैसे कि आपके देखे तो मंगल काव्य है ना, और पोएम्स थी लोकल डीटी से रिलेटेड था, तो उसका ट्रांसलेशन किया गया था। एंड उसके अलावा भक्ति literature and biographies of the Chaitanya Deva, और ये सब जो है वैष्णव व्यक्ति से रिलेटेड हमने डिस्कस किया है लास्ट लेसन में, तो उन सब का यहाँ पर ट्रांसलेशन था। ठीक है, तो सेकंड में अगर हम बात करें तो नाथ लिटरेचर जो इंडिपेंडेंट ऑफ द संस्कृत था, इसमें सॉन्ग ऑफ मैनामती, गोपीचंद्र, इन सब की स्टोरीज थी। वर्शिप ऑफ जो कंसर्न था, worship of Dharma Thakur and fairy tales, folk tales and ballads, तो ये इंडिपेंडेंट ऑफ द संस्कृत था। ठीक है, तो ये जो फर्स्ट कैटेगरी के टेक्स्ट थे वो are easier to date, okay, as several manuscripts have been found indicating that they were composed between the late fifteenth and mid eighteenth century, eighteenth century में इसको बनाया गया। Those belonging to the second category circulated orally and cannot be precise, precisely dated. ठीक है, तो उनको तारीख भी नहीं दी और लिखा भी बहुत कम गया है। So they were particularly popular in the eastern Bengal, जो आज का बांग्लादेश है, where the influence of Brahmanas were relatively weak. अब बात करते हैं पीर्स एंड टेम्पल्स की। अभी क्या होता है अभी आके पता चलेगा। सिक्सटीन सेंचुरी में क्या हुआ कि जो पीपल ने माइग्रेशन होना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। अब वो वेस्टर्न बंगाल से हटके जो मार्शी साउथ ईस्टर्न बंगाल था वहाँ पर आके रहने लगे। अब ये जैसे यहाँ पे आते थे तो वो फॉरेस्ट को क्लियर करते थे और वहाँ पर खेती करते थे, राइस कल्टीवेशन करते थे। तो वहाँ की जो लोकल कम्युनिटीज़ थी जो कि फिश फिश फोक, फिशर फोक और शिफ्टिंग कल्टीवेशन पे बिलीव रखते थे और वो प्रैक्टिस करते थे जो ट्राइबल एक्टिविटीज़ की जाती है। तो अब वो सब जो है एक नई कम्युनिटी ऑफ पीजेंट से जो है मर्ज हो चुकी थी। हम बात कर रहे हैं सिक्सटीन्थ सेंचुरी की। अब मुगल्स का यहाँ पर इन्फ्लुएंस बढ़ा और ढाका में यहाँ पर उसको सेंटर बनाया। अब यहाँ पर काफ़ी मॉस्क बनाई गई एंड जो कि एक रिलीजियस ट्रांसफॉर्मेशन का काम किया इस वाले रीजन में। अब यहाँ पर कम्युनिटी लीडर्स को अपॉइंट किया गया जो कि टीचर्स एंड एजुकेटर्स का काम करते थे और मतलब ये भी क्लेम करते थे sometimes they they claimed that they are ascribed with the supernatural power, तो ताकि पीपल का उनकी तरफ अट्रैक्शन और अफेक्शन बढ़े एंड उनको फिर रिस्पेक्ट के साथ पीर्स कहा जाता था। ओके, अब ये जो पीर्स थे इनका जो बेसिकली पॉपुलैरिटी थी वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई पूरे बंगाल में। इसी के साथ हम देखते हैं टेम्पल बिल्डिंग भी काफ़ी ज़्यादा हुआ लेट फिफ्टीन सेंचुरी में एंड इनको वो लोग बनवाते थे, मैंने कहा था जो का, काफ़ी पावरफुल इंडिविजुअल्स हैं, गिल्ड्स हैं वो सब। और ये सिंबल होता था आपके पावर का एंड प्रोक्लेम थे, प्रोक्लेम देयर पाइटी, ओके, ताकि लेजिटिमाइजेशन आए। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो तरीके के आर्किटेक्चर बना बनाए हुए हैं बंगाल वाले रीजन में। ये फोर रूफ्ड टेम्पल है विद अ टावर एंड ये आपके डबल रूफ थैच्ड हट है। ओके, बात करते हैं फिश एज फूड की। फिश को फूड कैसे बनाना, देखो ट्रेडिशनल फूड हैबिट जो थी वो लोकली अवेलेबल आइटम्स और फूड्स पे बेस्ड होती थी। जैसे कि बंगाल में आपको रिवराइन प्लेन मिलेंगे जहाँ पर राइस एंड फिश काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर थी और राइस एंड फिश ही जो है वो आज भी काफ़ी ज़्यादा लविंग और इजीली अवेलेबल डिश है जो हमारे कोस्टल स्टेट्स हैं। ओके, तो ये जो दो आइटम फिगर्स हैं prominently in the menu of the even poor Bengalis वहाँ पे देखने को मिलेंगे। फिशिंग जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑक्यूपेशन रहा है बंगाली के लिटरेचर में, हमेशा हम देखने को मिलता है, which contain several references to the fish और उसकी मान्यता भी काफ़ी ज़्यादा है। uh, जो टेराकोटा के जो प्लैक्स हैं जो टेम्पल्स की वॉल्स पर बने हुए थे, उसके अलावा विहारा जो बुद्धिस्ट मोनास्ट्रीज होती है वहाँ पर भी फिशेस से रिलेटेड चीज़ों को डेपिक्ट किया गया है। ठीक है, सो सिग्निफिकेंस बताता है फिश का यहाँ पर।
हालांकि ब्राह्मण जो थे वो they are not allowed to eat non vegetarian food, but देखो पॉपुलैरिटी इतनी ज़्यादा थी ना फिश की लोकल डाइट के अंदर कि जो ब्राह्मणिकल अथॉरिटीज़ थी वो कुछ प्रोहिबिशंस को रिलैक्स करती थी बंगाल के ब्राह्मण्स पर, ठीक है। तो इसको बृहद धर्मा बोला गया, पुराना में लिखा गया था थर्टी सेंचुरी में कि from Bengal permitted local Brahmanas to eat certain varieties of the fish, यानी कि कुछ वेराइटीज ऑफ द फिश जो है लोकल ब्राह्मण्स खा सकते हैं। तो बृहद धर्मा पुराना, ये कोई टेस्ट सीरीज का क्वेश्चन है, मैंने अटेम्प्ट किया था, तो, तो वहाँ पर ये इसी तरीके से क्वेश्चन बनते हैं गाइस, ओके। तो ये चैप्टर नाइन था, नेक्स्ट लेसन में देखेंगे chapter ten. And please support and subscribe and like करो अगर पसंद आता है तो। तो मिलते हैं अगले लेसन, जब तक के लिए stay tuned and have a nice day, thank you.